Good morning, children. How are you all? I hope you all are fine and safe at your home. Children, yesterday in maths, we did writing numbers 1 to 30. Okay? Today in maths, we will learn a new concept. Aaj हम एक नए कॉंसेप के बारे में पढ़ेंगे maths में. Okay? बट उससे पहले माम आपसे अभी कुछ पूछेंगे. ठीक है? अच्छा, बिटा तुँ आप अभी पहले नर्सरी में थे, है ना? आप पहले नर्सरी में थे, और अभी आप कौन सी ग्लास में हो? आप LKG में हो. Right? तो नर्सरी में आप लोगों की हाइट छोटी ही, है ना? आप छोटे थे, ठीक है? और LKG में आप क्या हो गए हो? अब आप लंबे हो गए हो. अब आप लोगों की हाइट बड़ी हो गई है, है ना? तो क्या हुआ है? आप लोगों की height बढ़ गई है पहले आप लोग छोटे थे और अभी आप लोगों की height बढ़ी हो गई है आप लंबे हो गई हो, है न? तो यानि जब आप nursery में थे, because आपकी height छोटी थी तो आप क्या थे? short, you were short in height and now that you are in LKG और आपकी height लंबी हो गई है तो अभी आप क्या हो? अभी आप tall हो गई हो, ठीक है? So earlier you were short, now you have become tall, ओकी? तो आज हम maths में we will learn the concept of tall and short, ठीक है? आज हम tall and short के बारे में पढ़ेंगे तो अभी मैं ने आपको बताया कि height जिसकी लंबी होती है, वो tall है और जिसकी छोटी होती है, वो short होता है, राइट? तो अभी माम आपको कुछ objects दिखाएंगी, जिससे की आपको बताना है, identify करना है कि उसमें से tall कौन सा है और short कौन सा है, ओके? चलो अभी क्या है यह हमारे सामने? माम ने आपको यह दो bottles दिखाएंगे हैंना? तो अभी आप बतायों, माम ने आपको बताया ना कि जिसकी हाइट लंबी होती है, वो tall होता है और जिसकी हाइट छोटी होती है, वो short होता है, तो अभी मुझे बताये कि इन में से tall कौन सा है और short कौन सा है? क्योंकि देखो दोनों की हाइट सेम नहीं है, यह लंबा है, तो यह tall है, यह छोटा है, इसकी हाइट छोटी है, तो यह क्या है? यह short है, ठीक है? मैं मुझे बताये, इसमें से tall कौन सा है, short कौन सा है, मैं मुझे बताये, इसकी हाइट इससे लंबी है, तो यह क्या हुआ? यह tall है, ठीक है? और इसकी हाइट छोटी है, यह इससे छोटा है, है ना? तो यह क्या है? यह है short, right? This is tall and this is short, okay children? Now, मैं मुझे बताये, इसमें से कौन सा tall है, कौन सा short है, तो देखो बिटा, इसकी क्या है? इसकी हाइट जादा है ना? यह इसकी हाइट इससे जादा है, right? तो यह क्या हुआ? यह हुआ tall and this is, इसकी हाइट छोटी है, तो यह क्या है? तो यह क्या है? This is a short pencil, ठीक है? यह tall pencil है, यह इन this is a short pencil, okay? Okay, now we have what? देखो यहाँ पर अब क्या है? यह क्या है? यह क्या है? चोट, है ना? तो अब मुझे बताएए इसमें से tall and short कौन सा है? देखो, इसकी हाइट जादा है, तो यह tall है और इसकी हाइट कम है, यानि यह छोटा है, तो यह short है. यह वाला चौप इससे छोटा है, है ना? तो इसलिए यह short है. और यह इससे लंबा है, तो यह tall है, okay? So, children, ma'am showed you all the objects, which are tall and short in height, है ना? Ma'am ने अभी आपको tall and short height object दिखाए, okay? So, today we learned about the concept of tall and short, okay? अभी ma'am की video देखो और दुबारा से आप इस topic को समझो और घर में भी आप find out करो कि कौन सा object tall है और कौन सा object short है, ठीक है? यानि किस की height जादा है? और किस की height का में, यानि कौन लंबा है और कौन छोटा है, ठीक है? जब बाई!